अरे गुफा में बैठ के सेवा जो कर लो, पद त्यागो। क्यों जब तुम्हें जरूरत नहीं है पद की, पद को त्याग दो आप। हम तो चाह रहे हैं कि मोदी जी कल जाता हो तो आज चला जा।
और एयरपोर्ट का ये नक्शा दिखा रहे हैं कि हम ये बनाएंगे। बीजिंग चीन का एयरपोर्ट है, वहां का फोटो लगा के सरासर झूठ।
चीन का झूठ बोलते हैं,
आज तो किसी को अगर मोदी नाम से उच्चारित करें तो वो अपने को जो है ना बेइज्जती महसूस करता है।
सरासर झूठ।
तुमने ये बोल के आए कि हम साधु महात्मा हैं, हम सब कुछ ठीक कर देंगे, फिर तुम क्यों नहीं कर रहे उसे? ये जुमला क्यों है इनका कि भाई सत्तर साल से ये हो रहा था, बीस साल से कंपनी चल रही थी, तुम्हें
मोदी जी तो
सिकंदर किसी हालात के आगे नहीं झुकता, तारा टूट भी जाए जमीन पे नहीं गिरता। गिरते हैं हजारों दरिया किसी समंदर में, लेकिन कोई समंदर किसी दरिया में नहीं गिरता।
क्या ये तो अमीर लोगों के लिए बनाया, अडानी अंबानी के लिए बनाया गया जेवर एयरपोर्ट है।
इनको तुम पापियों का नाश करोगे, इसीलिए तो तुमको लाए। अब तुम भी उसी रंग में ढल जाओगे तो फिर तुम्हें क्यों वोट दें?
वहां किसानों से जाके तो पूछो, उनकी जमीन ले ली, अब उनके लिए कह रहे हैं हम जेवर बांगर में घर बना रहे, घर ऐसे बना रहे हैं, सीमेंट लगाई नहीं रहे, राख से चिन रहे हैं उन्हें। ईमानदार सरकार है।
ये पहली बार हुआ है कि पेपर लीक इसी गवर्नमेंट में हुआ है, पहले भी लीक होते हुए हैं पेपर, तो पेपर पहले पेपर लीक होते हुए आए हैं।
ये जो
बच्चों से कॉपी छीन ली इन्होंने यूपी टेट के एग्जाम में, और बारह बारह सौ रुपए ले लिए।
इस धरती पे यदि झूठों का कोई कंपटीशन होता तो उसमें मोदी जी को महाझूठे का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जो अनब्रेकेबल होता वो।
आज तक तो हमें दिया नहीं, अब तक तो घोड़ी चढ़ जाता, विकास पढ़ लेता। अगर विकास हो जाता यूपी में तो यूपी की ये हालत होती
और ये तो खुद ही कह रहे थे कि पकौड़े तलना भी एक सेवा है, तो पकौड़े तलो, चाय बनाओ, पद का त्याग कर दो ना, जब तुम्हें पद की लालसा ही नहीं है।
नमस्कार, मैं तुफैल रजा और डी एस फोर में एक बार आपका फिर से स्वागत है। आज हमारी टीम पहुंची है दादरी विधानसभा। यहाँ आज जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने मन की बात की है। हम इसी मन की बात से टटोलेंगे कि आखिर दादरी की जनता के मन मन में आखिर क्या चल रहा है। क्या चुनावी फिजा जो है इनके यहाँ घुलने लगी है या सिर्फ अभी बोलबाला हो रहा है या फिर कुछ और दिमाग में चल रहा है। इन्हीं मन को टटोलने के लिए हम पहुंचे हैं यहाँ पे। आ, लोगों से पूछेंगे कि भैया दो हज़ार प्रधानमंत्री ने जो है वो मन की बात की है।
अरे भैया दो हज़ार चौदह में आए, एक महीना इन्होंने काम ठीक करा, पुलिस वाले ने अब डकैत पड़े जगह जगह खड़े, एक जगह से एक किलोमीटर में तीन तीन जगह खड़े, आओ जी लाओ जी पैसा, लाओ जी पैसा, क्या करवाओगे? और दुनिया भर की फैक्ट्री बंद करवा दी, सरमाएदार दौरे नौकरी करे, वे बेचारे रोड पर ला दिए, जाओ जी हमारे दौरे ना काम अपने घर जाओ। इससे ज्यादा मैं ना कह पाता हूँ बस।
प्रधानमंत्री ने आज मन की बात की है और कहा है कि मुझे पद की जरूरत नहीं है, मुझे बस सेवा करने दीजिए।
अच्छे लोग अच्छे बहन, जाओ जी अपने घर।
नहीं। प्रधानमंत्री जी मन की बात किसानों पे नहीं करते, बेरोजगारी पे नहीं करते, महंगाई पे नहीं करते, फिर मन की बात करते किससे हैं? ये अपने आप ही अपने नेताओं को बड़े बड़े एल ई डी लगा देते हैं, उसे मन की बात बता देते हैं। ये कोई मन की बात है? आप बेरोजगारी पर कहें ना, महंगाई पे कहें प्रधानमंत्री मन की बात। इन्होंने अब देखिए पेट्रोल और डीजल तो बढ़ाए बढ़ाए, सी एन जी बढ़ा दी। मतलब ये सरकार इतनी ज्यादा चुनाव के लिए चुनाव के लिए बीजेपी धन इकट्ठा कर रही है, क्योंकि इसे चुनाव लड़ना है दो हज़ार बाईस का यहाँ, तो इसलिए धन इकट्ठा कर रही है और कुछ नहीं है। पर आएगी बिल्कुल नहीं बीजेपी।
चलिए रुकती और इस पे कुछ और लोगों की प्रतिक्रिया लेते हैं। भैया मन की बात में कहा है कि मुझे सिर्फ सेवा करने दीजिए, मुझे पद की जरूरत नहीं है। आप
नहीं तो पद की आवश्यकता नहीं है तो पद त्याग कर दो।
भाई पद का त्याग कर दीजिए, सेवा करने के तो और बड़े माध्यम हैं। और ये तो खुद ही कह रहे थे कि पकौड़े तलना भी एक सेवा है, तो पकौड़े तलो, चाय बनाओ, पद का त्याग कर दो ना, जब तुम्हें पद की लालसा ही नहीं है। तो ये तो एक तरीके से मूर्ख बनाने वाली बात है कि भाई हम पद में भी जमे रहेंगे और मुझे सेवा करनी है केवल, तो सेवा करने के लिए मुझे वोट दो, वैसे मुझे पद की लालसा नहीं है। तो ये तो महाझूठ है। इस धरती पे यदि झूठों का कोई वो होता, कंपटीशन होता, तो उसमें मोदी जी को महाझूठे का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जो अनब्रेकेबल होता वो मिलता है।
बहुत बड़ी बात कर रहे हैं, सीधा सीधा प्रधानमंत्री पर सवाल उठा रहे हैं।
हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं उठाएं प्रधानमंत्री पे। इन इस प्रधानमंत्री के लिए हमने गांव-गांव जाके, हम यादव हैं और ये उत्तर प्रदेश में खड़े हैं आप, यादवों के गांव-गांव में जाके हमने कैंपेन किया इनके लिए। दो हज़ार चौदह में हमारी आयु भी कुछ नहीं थी, पढ़ते थे हम उस समय पे।
ठीक है, रुकिए जरा, कुछ और लोगों से भी पूछते जरा कि क्या कहिएगा जो ये जो उन्होंने कहा है कि हमें सिर्फ सेवा का मौका दीजिए, हमें पद की जरूरत नहीं है।
जब कोई इंसान पद पर होता तभी कुछ काम करता। अगर एक आदमी गांव में बुग्गी चला रहा है तो उस किसी पद पे है वो। अगर पद पर नहीं होगा तो कौन उसकी सुनेगा, कौन पर कैसे अपने विचार रखेगा वो। और दूसरी बात देखो, मेरी बात सुनो, चार सौ तीन विधानसभा है उत्तर प्रदेश में, ठीक है। आज चुनाव करवा लो आप, या एक काम करो आप दादरी विधानसभा में खड़े हो, इसी का दादरी विधानसभा का चुनाव करवा लो आप, एक सौ एक परसेंट भाजपा जीतेगी। और रही बात दूसरी, देखो इसलिए विकास के आधार पर, सुरक्षा के आधार पर, स्वच्छता के आधार पर।
किस आधार पे जीतेगी? रुकिए आए, अब यह कितना विकास हुआ, रुकिए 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 रुकिए, कितना विकास हुआ है बताइए जरा।
विकास वही बताएंगे ना।
विकास तो हम दो हज़ार चौदह सुन रहे हैं, आज तक तो हमें दिया नहीं, अब तक तो घोड़ी चढ़ जाता, विकास पढ़ लेता। अगर विकास हो जाता यूपी में तो यूपी की ये हालत होती। सड़क देख लो यहाँ, या हमारे गांव में, अगर मैं अपने गांव की कहूँ तो विकास ऐसा हुआ है, पोल्यूशन की कंपनियां लगातार चल रही है, जिसे तेजपाल नागर जी कह गए थे कि हम
ये कंपनी तो पिछले बीस साल चल रही है, ये कंपनी पिछले बीस साल चल रही है।
नहीं, औरों को औरों को बेईमान बताते थे, औरों को वो
मुकदमा हुआ था, इस कंपनी वाले ने करा कुछ कार्रवाई हुई?
कह रहे हैं हम पे मुकदमा हुआ है
ये इन प्रधान जी पे मुकदमा करवाया इस कंपनी वाले ने, और इन, ये इनके ये जेल जाने की तैयारी में लगे उस कंपनी वाले का। इन्होंने BJP में होने के बावजूद पिछले पाँच साल में कुछ नहीं कर पाए।
उस टाइम, उस टाइम सपा की सरकार थी उस टाइम पे, उस टाइम सपा की सरकार थी।
सपा सपा वालों को हमारे यहाँ हमारे यहाँ तेजपाल नागर विधायक जी अपना प्रचार करने आए थे, उन्होंने गांव में खड़े होकर कहा था कि भाई बसपा और BJP वाले बेईमान हैं, वो पैसा लेते हैं कंपनी से, कंपनी बंद नहीं करवा पाएंगे। और अब क्या हुआ पांच साल में, अब विधायक जी पैसा लेते हैं जो कंपनी बंद नहीं हो रही है, धुआं हो रहा है।
के पास ना जाके आप एक बार बताओ, पहले गांव के आदमी अगर इकट्ठे होकर ना जाएंगे, मैं अकेला चला जाऊं किसी कंपनी बंद करवाने के लिए तो कैसे कंपनी बंद हो जाएगी?
मरे वहां जाके
सोचो पहले आप इस बात के बारे में।
हाँ बोलिए, हाँ क्या कह रहे हैं?
ये ये बताइए, यहाँ का बहुमत ले लीजिए, कितने व्यक्ति तो रोजगार हैं, कितने तो जितने लोग खड़े हैं इसमें से ये परसेंटेज बता दें कि एक भी आदमी को नौकरी मिली हो इनमें, किसी का, हाँ किसी भी आदमी किसी भी आदमी कि एक भी आदमी
आ रहे हैं, नहीं मिली। अरे सबसे ज्यादा रोजगार मिला है भैया,
एक भी एक, एक भी आदमी को नहीं
अगर एक भी यहाँ खड़े हैं सब बेरोजगार ना हो।
नहीं नहीं,
मेरी बात सुनो पहले,
सब पढ़े लिखे हैं, सब पढ़े लिखे हैं।
ये ये मैं बता रहा हूँ, ये ये भाजपा ये भाजपा वालों का रटा रटाया एक जुमला है कि भाई सत्तर साल में किसी ने, उन्होंने भी तो ये नहीं किया था, अरे तो तुम भी यही करोगे क्या?
सबकी क्वालिफिकेशन।
मैं तो कह रहा हूँ सत्तर साल में सब भ्रष्ट आए, सब पापी थे। तुमने ये बोल के आए कि हम साधु महात्मा हैं, हम सब कुछ ठीक कर देंगे, फिर तुम क्यों नहीं कर रहे उसे? ये जुमला क्यों है इनका कि भाई सत्तर साल से ये हो रहा था, बीस साल से कंपनी चल रही थी, तुम्हें इसीलिए तो लाए सत्ता में कि भैया तुम बंद कराओगे इनको, तुम पापियों का नाश करोगे, इसीलिए तो तुमको लाए।
मोदी जी तो
अब तुम भी उसी रंग में ढल जाओगे तो फिर तुम्हें क्यों वोट दें?
आज उद्घाटन किया है प्रधानमंत्री योगी आदित्यनाथ ने देवरिया से मेडिकल कॉलेज का। कहा है कि सबसे ज़्यादा मेडिकल कॉलेज जो है उत्तर प्रदेश में है, सबसे अच्छा मेडिकल जो मेडिकल सुविधा है वो उत्तर प्रदेश में है।
नहीं, योगी जी का देखिए, योगी जी का धन्यवाद है, योगी जी ने काम भी बहुत करा, लेकिन योगी जी में एक छोटी सी
काम किया अभी, रुकिए
अच्छा,
कमी यह है,
रुकिए, हाँ बताइए,
इस पे बताइए,
नहीं इसमें छोटी सी कमी यह है योगी जी में कि योगी जी जनता की नहीं सुनते, योगी जी जो अधिकारी कहते हैं उनकी सुनते हैं।
कमी बता दीजिए पहले।
जितना भी नौकरशाह है, नौकरशाह योगी योगी काम करना नहीं चाहते, नौकरशाह वो योगी जी को मूर्ख बनाते रहते हैं और योगी जी अपना विवेक इस्तेमाल करते नहीं। आप योगी जी के पास जाओ कि जी मैं पुलिस से पीड़ित हूँ या मैं प्रशासन के फलाने व्यक्ति से पीड़ित हूँ, तो तुरंत उसी को बुला के पूछेंगे हाँ भाई इसकी रिपोर्ट दो। अरे जिसके खिलाफ हम कंप्लेंट करने गए आप उसी से हमारी रिपोर्ट मांग रहे हो, वो क्या कहेगा ये तो एक नंबर का डकैत है, एक नंबर का चोर है।
हाँ क्या कहिएगा भैया, कितना विकास,
विकास पूरा हुआ है और यहाँ राम मंदिर बना है पहले तो, और एक जेवर में एयरपोर्ट बना है, और फिर दोबारा से मोदी जी आएंगे केंद्र में और यहाँ योगी जी यूपी में,
कैसे? हम्म
नहीं, राम मंदिर सुन लो, राम मंदिर, राम मंदिर, राम मंदिर,
और इसलिए काफ़ी विकास हो रहा है, काफ़ी मेडिकल कॉलेज बन रहे हैं।
गजब आपने बता दिया, पूरा विकास की पूरी बहार आपने बता दी। रुकिए जरा,
जी जी
रा, राम मंदिर, राम
जवाब लीजिए,
अब देखिए ये कितनी मूर्खता और अज्ञानता है। जो अंधभक्त हैं वो कहते हैं राम मंदिर मोदी ने बना दिया। मोदी कौन होता है बनाने वाला? माननीय सुप्रीम कोर्ट ने बनाया है, ना कि मोदी जी ने बनाया। ये, ये तो यही तो झूठ है। और ये स्कूल विद्यालय कोई खुलने, ये
बताइए जरा, सुप्रीम कोर्ट ने बनाया कह रहे हैं,
हाँ जी, सुप्रीम कोर्ट ने माननीय मोदी जी ने बनाया है।
सुप्रीम कोर्ट ने नहीं बनाया,
और
मोदी जी कैसे बना देंगे?
क्या क्या मोदी जी बोलेंगे इस बारे में?
हाँ जी,
क्या सुप्रीम कोर्ट ने बनाया कह रहे हैं भैया?
मोदी जी कह देंगे इस बात को?
सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया था, मोदी जी ने बनवाया। इन्होंने बोला था अपने मैनिफेस्टो में, और इसके बाद उन्होंने जो काम कर रहा है विकास की बयार।
नहीं मैनिफेस्टो में उन्होंने, मैं बता मैं उनके ना ना मैं उनका
अब अब एक एक मिनट एक मिनट एक मिनट
इधर आइए, बताइए जरा, क्या बहुत
मैनिफेस्टो गिनवाऊं।
एक बात तुम मुझे बताओ पहले कि आ, राम मंदिर का मुद्दा कब का था, ये कितने साल पुराना था?
पाँच सौ साल पुराना है।
तकरीबन मैं करूँ चार सौ साल, पाँच सौ साल, हजार साल पुराना था। कितनी सरकार आई है हिंदुस्तान में, कितनी आई है आज तक? कभी किसी ने क्यों ना बनवा लिया ये वाला? भाजपा के पहले से ही, जब से भाजपा सत्ता में आई है या भाजपा इस धरातल पर आई है, पहले से मुद्दा था कि राम मंदिर बनाना है, बनाना है।
ये प्रधान जी को पता है राम मंदिर का ताला किसने खोला था?
राजीव गांधी ने खोला था, राजीव गांधी ने खोला था, लेकिन ताला बंद तो होगा
राजीव गांधी जी ने खोला था।
एटी नाइन में एटी नाइन में एटी नाइन में राजीव गांधी,
था, बंद तो होगा था,
नवासी में राजीव गांधी द्वारा देश में शांति व्यवस्था कायम करने के लिए राम मंदिर का ताला खुलवाया, वहां आरती पूजा
हाँ शुरू करवाई।
लेकिन एक चबूतरा था,
व्यवस्थित तरीके से शुरू करवाई।
इनके
चबूतरा था एक था तो चबूतरा, अब तो बन अब तो बन रहा मंदिर।
इन लोगों ने उस इन लोगों नहीं
भैया इन्होंने तो जो है राम मंदिर के नाम नाम पे धन इकट्ठा करा है, चंदा पर्ची ले लेके झोले आगे, झोले ले झोले झोले ले लेके आए।
राम मंदिर, राम
अभी मैं आपको बताता हूँ, प्रधान जी को ही बताऊंगा मैं। हमारे यहाँ खरखोदा कस्बा पड़ता है, वहाँ के एक त्यागी व्यापारी था, अखबारी में आया था, त्यागी व्यापारी था, उससे कहने लगे भाई राम मंदिर के नाम पे चंदा चाहिए। उन्होंने जो सौ रुपए दे दिए, कहने लगे नहीं पाँच सौ दो हमें, और उन्होंने पाँच सौ दे दिए तो मारपीट करी। और ये चंदा इनका तो ये है सारा।
ये वैसे ये सिर्फ एक ये सिर्फ एक अफवाह है कि किसी ट्रस्टी पैसा मांगा गया।
सीता मैया रो रही, सीता मैया रो रही, सीता मैया रो रही, BJP के काम से सारा पैसा खा गए मेरे पति के नाम से। अब अफवाह नहीं है, ऑन रिकॉर्ड है, अखबार में है, अखबार में है।
अगर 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 रामचंद्र राम राम जन्मभूमि का शिलान्यास इन्होंने BJP ने कराया है तो कोई भी इनका नेता या कोई भी सरकारी उसमें बैठा हुआ पद पे बैठा हुआ ऑन रिकॉर्ड कहे कि ये राम मंदिर का निर्माण हमने कराया है।
और बताऊं राम, राम मंदिर की
ये तो किसने करा, क्या लग रहा है?
ये ये सुप्रीम कोर्ट का वो है, पीछे से चला रहा है, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार राम मंदिर का निर्माण हुआ है।
धर्म के नाम पे चुनाव लड़ रहे हैं ये।
वो बहुत बड़ा सवाल उठा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि आप जो है हमेशा धर्म के नाम पे चुनाव लड़ते हैं, विकास के नाम पे चुनाव नहीं लड़ते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ कैसे है? देखो जी, भाजपा ने हमेशा विकास के दम पर चुनाव लड़ा है, हमेशा। और अब सुनो मेरी बात, अब मैं बताता हूँ, सुनो मेरी बात पहले। एक बात तुम मुझे बताओ, सोचने वाली बात है, आप खुद भी सोचो, आपने सर्वे कराओ काफी क्षेत्रों में, क्या विकास ना हुआ, उस विकास को बताओ। या मैं एक मिनट सुनो, एक मिनट मैं बता मैं
विकास मैं बताऊंगा, इन्होंने छह
नहीं
मैं
करोड़ रुपया,
विकास आया, सुनो
आइए ना आगे आइए।
ये छह करोड़ रुपया
विकास सुनो।
मैं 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 मैं
ये
छह करोड़ रुपया इन्होंने एक छोटी सी एक किलोमीटर की सड़क के लिए पास करवाए, जबकि वो पुल जो था एक करोड़ रुपए में तैयार हो सकता था। यहाँ सारी जनता परेशान है उस पुल के लिए।
हाँ आइए, यहाँ आइए, एक मिनट एक मिनट, हाँ बताइए क्या बता रहे थे विकास?
ये जो ये जो बात ये जो बात कर रहे हैं ना, निराधार बात करते हैं, ठीक है।
हाँ छोड़ दीजिए आप। हाँ
विकास के कार्य हुए हैं, जेवर एयरपोर्ट का निर्माण हुआ है, सड़क का निर्माण हुआ है, पारदर्शिता, निष्पक्ष को युवा को नौकरी मिली है।
लीजिए,
नौकरी नौकरी तो इस सरकार ने ये अभी नौकरी तो दी है, यूपी टेट का एग्जाम, यूपी टेट का एग्जाम, और उसमें बच्चों से कॉपी छीन ली इन्होंने, बच्चों से कॉपी छीन ली इन्होंने यूपी टेट के एग्जाम में, और बारह बारह सौ रुपए ले लिए बच्चों से। ये तो बच्चों को लूटते, बच्चे कर्ज कर करके कहाँ कहाँ से देवरिया से गाजियाबाद एग्जाम देना है। ये ये पहली बार नहीं, ये तो ईमानदार ईमानदार सरकार है।
ये पहली बार हुआ है कि पेपर लीक इसी गवर्नमेंट में हुआ है, पहले भी लीक होते हुए हैं पेपर, तो पेपर पहले पेपर लीक होते हुए आए हैं,
ये जो
जवाब दीजिए भैया, कह रही है पहली बार नहीं हुआ है।
पहले पेपर ना लीक हुए थे या पहली बार हुआ दुनिया में पेपर लीक ये?
नहीं नहीं, अगर पहले हो जाते थे ना, पहले हो जाते थे, पहले ये उन्हें बेईमान बताते थे, ये कहाँ से ईमानदार हो गए योगी जी?
नहीं ये बताओ पहले आप, अगर पेपर करवा लेते, अगर
ये हल्के पड़ रहे
और आप
अगर लीक पेपर करवा लेते तो कल को कहते और पेपर तो पहले लीक होगा तो क्यों करवा लिया एग्जाम?
हैं हमारे जाट सुनो जी,
नहीं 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 नहीं,
अब पेपर लीक होगा, सरकार ने देख लिया इस चीज के बारे में, बंद बैन कर दिया, बंद कर दिया।
नहीं, ये सबसे महाझूठ तो सबसे सबसे बड़ा महाझूठ तो ये है कि भाई ये धर्म के नाम पे नहीं लड़े। ये ये दो हज़ार चौदह से पहले धर्म के नाम पे ही लड़े। चुनाव जीतते ही ये क्या कह देते हैं, चु, चुनाव जीतते ही ये पता क्या कह देते हैं, चुनाव जीतते ही ये कह देते हैं कि जी सबका साथ सबका विकास, ठीक है।
घबराइए मत बोल के।
और चुनाव से पहले कहते हैं, जब ये किसी स्टेट में चुनाव हारते हैं तो वहां कहते हैं हिंदू ने हमें जो है साथ नहीं दिया, हिंदू ने हमें हराया है, ये हिंदू की हार है। और जब चुनाव जीतते हैं तो कहते हैं ये विकास की जीत है, ये विश्वास की जीत है। अभी मैं बता रहा हूँ आपको, ये धर्म के नाम पर नहीं करते, ये सबसे इनको हिंदूवादी कहा जाता है, यही सबसे बड़ा झूठ है। मैनिफेस्टो में इनके सबसे ऊपर दो बच्चों का कानून था, वो आज तक नहीं बना पाए।
किसी भी ये जैसे ये भैया कह रहे हैं ना, धर्म के धर्म धर्म के आधार पर ये राजनीति करते हैं, ठीक है।
क्या कह रहे थे बताइए आप जरा। हाँ कानून पे बात कर रहे हैं, विकास। हाँ, धर्म के आधार।
जाति वर्ग जाति धर्म वर्ग लिंग के आधार पर ये नहीं लगते, किसी भी जाति को किसी भी किसी भी जाति को प्राथमिकता नहीं देते, ठीक है। ये सपा ये दो हज़ार चौदह से जो विधानसभा दो हज़ार बाईस जो सप, सपा सपा जो पार्टी थी ये प्रजातंत्र में थी, जब से दो हज़ार सत्रह में BJP आई है ये स्वतंत्रता जीवन कहा गया है BJP सरकार में।
चलिए, स्वतंत्रता जीवन बता रहे दो हज़ार चौदह के बाद। इधर आइए, इधर आइए, आइए।
ये लोग ये
हाँ, दो हज़ार चौदह
ये बोल रहे हैं कि विकास हुआ है जेवर एयरपोर्ट, इनसे एक इनसे केवल एक विकास गिनाया गया है जेवर एयरपोर्ट। जेवर जेवर एयरपोर्ट के पाँच हजार किसान जो हैं, पाँच हजार किसान आज भी छत के नीचे सो रहे हैं, खुली छत के नीचे।
हाँ, सो रहे हो, कह तो रहे कि जो चप्पल पहनता है वो भी हवाई सफर का मजा लेगा।
नहीं, उनको तो बनाना था, इन्हें बस अड्डे बनाते, रेलवे स्टेशन बनाते। जेवर एयरपोर्ट पर कौन जाएगा? क्या ये तो अमीर लोगों के लिए बनाया, अडानी अंबानी के लिए बनाया गया जेवर एयरपोर्ट है। इसमें सभी लोग अमीर लोग जाएंगे, इसमें गरीब।
और जेवर एयरपोर्ट हमारा थोड़ी ना है, ये हमारा थोड़ी ना है, ये तो अंबानी अडानी का है। ये हमारा कहाँ से जेवर एयरपोर्ट? वहाँ किसानों से जाके तो पूछो, उनकी जमीन ले ली, अब उनके लिए कह रहे हैं हम जेवर बांगर में घर बना रहे हैं, घर ऐसे बना रहे हैं, सीमेंट लगाई नहीं रहे, राख से चिन रहे हैं उन्हें। ये तो किसानों का विकास कर रहे हैं। ये
सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं बिकने दूंगा।
आज सौगंध इसे मिट्टी की, इसे देश सारा बेच दिया, देश सारा बेच दिया। इनके क्या बाप दादा लाए कमा के? पंडित नेहरू जी ने कैसे कैसे देश कमाया था और इन्होंने देश को बेचना, एक रेल बेच दी, एल आई सी बेच दी, और आप ये लगाइए इन्होंने क्या क्या नहीं बेचा। इन्होंने
ये जेवर एयरपोर्ट का ये जेवर एयरपोर्ट का ये नक्शा दिखा रहे हैं कि हम ये बनाएंगे।
पंडित नेहरू सबसे बड़ा पापी।
बीजिंग चीन का एयरपोर्ट है, वहाँ का फोटो लगा के सरासर झूठ।
चीन का झूठ बोलते हैं,
आज तो किसी को अगर मोदी नाम से उच्चारित करें तो वो अपने को जो है ना बेइज्जती महसूस करता है, यूं कहता है मुझे मोदी मत कहो, मोदी तो झूठा है।
सरासर झूठ। मोदी
देखो सिकंद मोदी जी और योगी जी सिकंदर हैं, सिकंदर किसी हालात के आगे नहीं झुकता, तारा टूट भी जाए जमीन पे नहीं गिरता, गिरते हैं हजारों दरिया किसी समंदर में, लेकिन कोई समंदर किसी दरिया में नहीं गिरता।
बहुत बड़ी बात इन्होंने कहा।
अभी इन्होंने कहा है कि ये झुकते नहीं है। अरे ये तो किसानों ने झुका दिए, कैसी बुरी तरह झुका। अहंकारी प्रधानमंत्री झुकाया देश का, अहंकारी, जिसको इतना अहंकार था कि नहीं मोदी जी के संबित पात्रा कहता था भीड़ इकट्ठी होने से आंदोलन जीवी परजीवी, ये कभी ये कभी कानून वापसी नहीं होंगे। अब क्यों अहंकारी प्रधानमंत्री झुक गया? सबसे बड़ा अहंकारी प्रधानमंत्री झुका है और किसानों ने झुकाया, क्योंकि ये, दे, ये देश जो है पैंसठ प्रतिशत अन्नदाताओं का देश है, ना कि मोदी का।
तपस्या कर रहे थे, समझा नहीं पाए।
ये कहाँ तपस्या कर रहे थे? लोकतंत्र में जनता का फैसला सुप्रीम होता है, ना कि मोदी जी का अहंकारी सरकार का सुप्रीम होता है। ये तो जनता का फैसला है। और ये तपस्या कर रहे हैं, ये तपस्या करते हैं, तपस्या करते हैं, वहाँ केदारनाथ में बैठ जाते हैं और केदारनाथ में बैठ के मीडिया को लगा लेते हैं। हाँ जी हम वहाँ केदार, अरे गुफा में बैठ के सेवा जो कर लो, पद त्यागो, क्यों है जब तुम्हें जरूरत नहीं है पद की, पद को त्याग दो आप। हम तो चाह रहे हैं कि मोदी जी कल जाता हो तो आज चला जा,
एक आखिरी सवाल, तो क्या इस बार बदलाव देख रहे?
बिल्कुल बदलाव होएगा, समाजवादी की सरकार बनेगी। अभी आपने पूर्वांचल
विपक्ष
किसी भी कीमत बना बने, लिख लो या कागज पे स्टाम्प पेपर पे।
विपक्ष में ऐसा कोई नेता नहीं है जो योगी और मोदी का टक्कर ले सके।
समाजवादी सरकार आएगी पूर्वांचल। अभी अभी आप देख लीजिए, इनकी सब बात झूठ है। अभी मोदी जी की सभा हुई थी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पे, वहां जो कोई भीड़ नहीं थी। अखिलेश जी रात को निकले रथ लेके, तो वहां लाखों समर्थक आ गए। रात को दोबारा बजे तीन बजे लाखों समर्थक आए थे।
ठीक है, ये थे ये थे हमारे साथ कुछ लोग जो मिली जुली प्रतिक्रिया दादरी विधानसभा में रख रहे थे। वो बता रहे थे कि इस बार विकास की बहार के साथ कुछ ऐसे कार्ड होंगे जिस पर चुनाव जरूर जीता जाएगा। देखना दिलचस्प होगा कि इस बार यूपी में किसकी सरकार आती है।